noise का और एक नेक बैंड हमारे पास आ चुका है, इसका नाम है noise sense neckband. मेरा नाम तन्मय, आप देख रहे हैं Tech Unique. चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये है noise sense neckband का बॉक्स। यहाँ पे जो है मैंने इसे अमेज़न से ऑर्डर कर लिया था। ये जो है मुझे अमेज़न पे हज़ार रुपये का मिल गया था, काफ़ी बढ़िया डील में मिल गया है मुझे। और गाइज़ ये जो है मैंने फर्स्ट सेल में ही बाय कर लिया था, जैसे ये फर्स्ट सेल में लॉन्च हुआ था। तो जल्दी से इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो है अमेज़न के पैकेज में, इसका मतलब ये है कि ये जो वीडियो है बिल्कुल भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, ये जो है मैंने खुद से बाय करा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं noise लिखा हुआ है, नीचे लिखा हुआ है noise sense. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉक्स ओपन करने के बाद ही जो है आपको यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिलता है वो है यहाँ पे नेक बैंड। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेक बैंड जो है वो काफ़ी बढ़िया कलर में आता है। यहाँ पे मैंने जो है ब्लू कलर में बाय किया है। तो गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना बढ़िया लगता है ये देखने में। जल्दी से इसको निकाल लेता हूँ एक बार मैं बाहर। बॉक्स के अंदर जो है आपको कुछ पेपर वर्क देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये है यहाँ पे इसका यूजर मैनुअल। साथ में आपको बहुत ही सारे स्टिकर्स देखने को मिल रहे हैं। इस बार noise ने जो है स्टिकर्स दिए हैं, काफ़ी बढ़िया स्टिकर्स है यहाँ पे। साथ में आपको यूएसबी टाइप सी का केबल देखने को मिल रहा है जो कि काफी बढ़िया क्वालिटी की लग रही है। साथ में यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा ईयर टिप्स और एक्स्ट्रा ईयर फिंग्स देखने को मिल रहे हैं, तो आप अपने कानों के हिसाब से इसे एडजस्ट करके पहन सकते हैं। साथ में आपको एक वारंटी का पैम्फलेट भी देखने को मिल रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं रजिस्टर ईयर वारंटी दिया हुआ है, तो इसको भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है नेक बैंड, जिसमें जो है यहाँ पे एक साइड में जो है आपको बटन्स देखने को मिलते हैं। काफ़ी बढ़िया बटन्स लग रहे हैं, काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी क्लिकी बटन्स हैं ये और काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क भी कर रहे हैं। नीचे की तरफ एक एलईडी इंडिकेटर दिया हुआ है। और गाइज यहाँ पे जो है आपको टाइप सी का पोर्ट देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। यहाँ पे हज़ार रुपये के अंडर में भी यहाँ पे टाइप सी दिया गया है, काफ़ी सही बात है। साथ में अगर मैं वायर की क्वालिटी की बात करूँ तो वायर की क्वालिटी उतनी मुझे कुछ खास नहीं लगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं वायर में जो है हल्का हल्का यहाँ पे पहले से ही कुछ डैमेज सा है यहाँ पे, तो, तो ये थोड़ा सा चीज़ मुझे यहाँ पे ख़राब लगा। जैसे कि आप देख सकते हैं ये यहाँ पे कलर हल्का सा निकल रहा है इसके वायर का, तो ये जो चीज़ है हल्का सा यहाँ पे ख़राब है। बाकी यार यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दूसरे साइड में लिखा हुआ है noise, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं noise का यहाँ पे ब्रांडिंग करी गई है। काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में, डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और ओवरऑल जो है यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। ये जो नेक बैंड है बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट और काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन के साथ आ रहा है। आपको जो है यहाँ पे ईयरबड्स में जो है मैग्नेट्स देखने को मिलते हैं, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के मैग्नेट्स है। और गाइस यहाँ पे जो ईयर का हाउसिंग है, ईयरफोन की जो हाउसिंग है वो यहाँ पे मेटल की बनी हुई है, तो गाइस वो जो है काफ़ी बढ़िया लगा देख करके। ऊपर की तरफ आपको ईयर विंग्स भी देखने को मिलते हैं, ईयरबड्स भी आपको देखने को मिलते हैं, जो कि काफी अच्छी सिलिकॉन क्वालिटी से बनी हुई है। इसमें आपको ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिलता है। तो गाइस जल्दी से जो है इसे कनेक्ट करते हैं Phone के साथ। Phone के साथ कनेक्ट करने के लिए सिंपली जो है आपको यहाँ पे पावर ऑन एंड ऑफ का बटन टैप करके रखना है, जो आपको यहाँ पे बीच में देखने को मिलता है, इसको टैप करके रखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है एक एलईडी इंडिकेटर देखने को मिलेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं एक एलईडी इंडिकेटर आ गया है।
उसके बाद जो है आपको अपने Phone के अंदर ब्लूटूथ सेटिंग्स में जाना है, पेयर अ न्यू डिवाइस पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा noise sense. तो यहाँ पे जो है ये पेयर हो चुका है। आउट ऑफ the box यहाँ पे जो है 80% बैटरी देखने को मिल रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब गाइस यहाँ पे out of the box 100% battery मिलना चाहिए था। सेटिंग्स के अंदर चलते हैं। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद जो है आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि ए ए सी का कोडेक देखने को नहीं मिल रहा है। इसका मतलब ये जो है बेसिक एस बी सी के कोडेक पे चल रहा है। और गाइज ये जो चीज़ है मुझे यहाँ पे अभी 2021 में थोड़ी सी ख़राब लगी है यार, हज़ार रुपये के अंडर में ए ए सी का कोडेक मिलना चाहिए था। अब गाइस इसे कनेक्ट कर ही लिया है तो गाइस इसको जो है 2-3 घंटे आराम से एक्सटेंसिवली इसे यूज़ करता हूँ डिटेल तरीके से, फिर आपको बताता हूँ इसके साउंड क्वालिटी के बारे में। तो गाइस इसे जो है मैं यहाँ पे अभी 2-3 घंटे से यूज़ कर रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस है। यहाँ पे जो है सबसे पहले मैं इसका कंफर्ट की बात करना चाहूँगा, काफ़ी बढ़िया कंफर्टेबल, काफ़ी लाइट नेक बैंड है ये। गले में पहनने के बाद जो है आपको 1-2 घंटे बाद बिल्कुल भी फील ही नहीं होगा कि आपने पहना हुआ है करके। तो यहाँ पे जो है बहुत ही तगड़ा फील देखने को मिलता है, बहुत ही तगड़ा कंफर्ट। साथ में इसका जो ईयरबड्स है, इसके जो ईयर टिप्स है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी के दिए हुए हैं। वहीं पर अगर मैं साउंड क्वालिटी की बात करूँ तो साउंड क्वालिटी जो है इसकी अच्छी है, क्लैरिटी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। हालांकि दोस्तों अगर इधर ए ए सी का कोडेक मिल जाता तो काफ़ी बढ़िया बात होती। एस बी सी का कोडेक दिया गया है हज़ार रुपये के अंडर में, थोड़ा सा और अच्छा क्वालिटी हो सकता था साउंड का। साथ में जो है यहाँ पे आपको बेस काफ़ी अच्छा मिलता है, ट्रेबल्स तो अच्छे हैं ही। साथ में यहाँ पे जो है आपको काफ़ी अच्छी clarity, highs mids and lows काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ वेब सीरीज़ वगैरह भी चला करके देखा, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था। जो छोटे-छोटे आवाज़ थे, जो डिटेलिंग थी वो काफ़ी अच्छे तरीके से सुनाई दे रही थी और ओवरऑल जो है यहाँ पे काफ़ी मज़ा आया, काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस था noise sense के साथ। हालांकि दोस्तों बेस जो है वो हल्का सा कम है, बेस थोड़ा सा और ज़्यादा होना चाहिए था, बेस उतना बूमी नहीं है, बेस थोड़ा सा और बूमी होता तो मज़ा आता, बट बेस आपको यहाँ पे देखने को तो मिल ही जाता है। तो ओवरऑल साउंड क्वालिटी इसकी अच्छी है, kind of balance sound quality मैं कहना चाहूँगा। यहाँ पे बेस ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा ट्रेबल्स नहीं है, सब कुछ बैलेंस दिए गए हैं। तो यहाँ पे जो है साउंड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया लगी है। साउंड क्वालिटी की बात कर ही रहे तो यहाँ पे माइक्रोफोन की बात कर लेते हैं। तो गाइस इसके बाद जो आपको मैं इसका माइक्रोफोन सैंपल देने वाला हूँ, उसको सुन करके आपको यहाँ पे जज करना है कि कैसा जो है आपको यहाँ पे माइक्रोफोन की सैंपल मिल रही है। तो ये रहा आपके सामने माइक्रोफोन का सैंपल।
तो अभी अभी जो आवाज़ सुने वो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है noise sense neckband से। तो गाइस यहाँ पे आप सुन करके जज कर सकते हैं कि कैसे आपको साउंड क्वालिटी सुनने में आ रही है इस नेक बैंड से। बाकी तो यार यहाँ पे आपको जो है मैं यहाँ पे जो है विंडो आज ओपन रखा है ताकि यहाँ पे जो है, क्योंकि यहाँ पे काफी ज्यादा लाइट वगैरह अच्छा आ रहा था विंडो से, तो मैंने आज जो है विंडो ऑन रखा है, विंडो खुला रखा है। तो यहाँ पे जो है फैन हालांकि ऑफ है, एसी भी ऑफ है आज। तो यहाँ पे जो है पूरे एनवायरनमेंट ऐसा खुला एनवायरनमेंट है, तो आप यहाँ पे सुन करके जज कर सकते हैं कि कैसा आपको साउंड क्वालिटी आ रही है।
बाहर जो है यहाँ पे काम वगैरह चल रहा है कंस्ट्रक्शन का, या फिर आपको जो है ड्रिलिंग मशीन का आवाज आ रहा है या नहीं, वो आप यहाँ पे सुन करके जज कर सकते हैं। बाकी हम यहाँ पे जो है जल्दी से फैन ऑन करते हैं और देखते हैं कि कैसा आपको यहाँ पे noise सुनने में आता है या नहीं। तो यहाँ पे जो है आप फैन ऑन हो चुका है और आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है कि कैसा जो है आपको यहाँ पे noise सुनने में आ रहा है इसके माइक्रोफोन में, क्या आपको फैन का आवाज आ रहा है, क्या मेरा आवाज आपको कैसे सुनाई दे रहा है, वो सब आपको यहाँ पे सुन करके जज करना है। बाकी यार यहाँ पे जो है मैं अभी आउटडोर में भी जाने वाला हूँ, तो आउटडोर में आपको यहाँ पे सुनाता हूँ कि कैसे इसमें माइक्रोफोन का क्वालिटी आता है।
अभी जो आवाज़ सुन रहे हैं noise के सेंस के माइक्रोफोन से, और ये मैं आउटडोर कंडीशन में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं आसपास गाड़ियाँ जा रही है और आप जज कर सकते हैं कि आपको कैसी साउंड की क्वालिटी आ रही है।
कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करते हैं। इसमें आपको I P x five की वाटर रेजिस्टेंट देखने को मिलता है। साथ में यहाँ पे जो है आपको वाइब्रेशन मोटर दिया गया है इस नेक बैंड के अंदर। जैसी आप जो है यहाँ पे कॉलिंग वगैरह में बात करते हैं या फिर जैसी आपको कॉल रिसीव होता है आपके Phone में, तो यहाँ पे जो है ये नेक बैंड वाइब्रेट करता है। हालांकि दोस्तों जो वाइब्रेशन मोटर है वो सिर्फ यहाँ पे जो है राइट साइड में ही दिया गया है, तो राइट साइड जो है वो यहाँ पे आपका वाइब्रेट करता है काफ़ी ज़ोर ज़ोर से, तो आपको यहाँ पे पता चलेगा कि आपका जो है यहाँ पे कॉल आया हुआ है और आप जो है यहाँ पे कॉल रिसीव कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे जो है इस नेक बैंड में आपको डुअल पेयरिंग का फीचर मिलता है, जिसमें आप जो है यहाँ पे दो डिवाइसेस को पेयर कर सकते हैं इस नेक बैंड के साथ। जैसे कि आप यहाँ पे एक लैपटॉप एक Phone कनेक्ट कर सकते हैं या फिर दो फोन्स आप यहाँ पे जो है कनेक्ट कर सकते हैं। वहीं पे आपको जो है यहाँ पे बहुत ही सारे फीचर्स जो है मिसिंग मिलते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे गेमिंग मोड नहीं मिलता, जैसे कि आपको यहाँ पे जो है कोई भी इक्वलाइजर मोड नहीं दिया गया है। तो यहाँ पे जो है काफ़ी सारे फीचर्स मिसिंग भी है। हालांकि दोस्तों हज़ार रुपये में ये सारे फीचर्स उम्मीद करना थोड़ा सा यहाँ पे मुश्किल हो जाता है। आगे बढ़ते हैं बैटरी लाइफ एंड चार्जिंग की तरफ। तो गाइस यहाँ पे जो है कंपनी ने क्लेम किया है कि आपको जो है 25 घंटे की बैटरी बैकअप मिलेगी। यहाँ पे जो है इन्होंने बैटरी की क्वांटिटी नहीं बताई है। ये यहाँ पे जो है अगर कोई noise से देख रहा है तो ये चीज़ को यहाँ पे ध्यान रखो कि अपने प्रोडक्ट में जो है बैटरी का क्वांटिटी मेंशन करिए, तब जाके जो है यहाँ पे कस्टमर को पता चले कि कितना जो है बैटरी एमएच दिया हुआ है। बट यहाँ पे इन्होंने क्लेम किया है 25 घंटे की बैटरी लाइफ, और मुझे ऐसा लगता है कि ये जो है आपको आराम से एक दिन का बैटरी बैकअप दे सकता है। साथ में यहाँ पे आपको INSTA चार्ज टेक्नोलॉजी दिया हुआ है, जो कि एक सुपर फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी है। अगर आप यहाँ पे 8 मिनट इसे चार्ज करते हैं तो आपको जो है 8 घंटे का प्लेबैक टाइम देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ है। हज़ार रुपये के अंडर में काफ़ी तगड़ा फीचर है ये। तो ओवरऑल जो है यहाँ पे चार्जिंग और बैटरी लाइफ के मामले में भी काफ़ी बढ़िया निकल करके आता है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे जो है थोड़ा सा और फास्ट चार्जिंग होना चाहिए था, और ओवरऑल जो है यहाँ पे आपको टाइप सी का पोर्ट भी मिलता है। तो यहाँ पे जो है काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस है प्रोडक्ट के साथ। और ओवरऑल मैं यही कहना चाहूँगा कि यहाँ पे ये जो नेक बैंड है हज़ार रुपये के अंडर में काफ़ी अच्छा तगड़ा टक्कर देने वाला है मीवी को। तो अगर आपको इसका कंपैरिजन चाहिए मीवी के साथ तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में लिख करके बता सकते हैं। तो यहाँ पे एक सवाल आता है कि आपको ये नेक बैंड बाई करना चाहिए या नहीं। तो गाइज यहाँ पे जो है मैं कहना चाहूँगा ये नेक बैंड जो है आप बाई कर सकते हैं, हज़ार रुपये में काफ़ी बढ़िया डील है। अगर आपको ये हज़ार रुपये से ऊपर मिलता है तब जा कर के यहाँ पे जो है हल्का सा ये थोड़ा सा अलग सा डील हो जाता है, थोड़ा सा नो वैल्यू फॉर मनी नहीं रहता अगर ये हज़ार रुपये के ऊपर जाता है तो। बट अगर ये हज़ार रुपये का मिलता है या फिर हज़ार से नीचे मिलता है तो काफ़ी एक वैल्यू फॉर मनी डील रहती है। तो इतना था इसके UNBOXING और रिव्यू वीडियो में। अगर आपको ये नेक बैंड बाय करना है तो गाइस नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप बाय कर सकते हैं। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।